Hello everyone, this is Amit Chaturvedi and I welcome all of you in Versatile Brains. दोस्तों, जो स्पोकन इंग्लिश क्लासेस की सीरीज़ चल रही है उसमें हम कंप्लीट ग्रामर कोर्स को डिस्कस कर रहे हैं और ये कंप्लीट ग्रामर कोर्स आपको कंपटीशन एग्जाम के प्रिपरेशन में तो मदद करता ही है, साथ ही साथ आपको स्पोकन इंग्लिश में भी इम्प्रूवमेंट इससे मिलेगा। अ, दोस्तों, अभी हम बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहे हैं और पहला जो चैप्टर हमने शुरू किया है वो है Modals। और Modals के शुरुआत में हम सबसे पहले देख रहे हैं introduction to types of sentences, और इसमें पहले ही हम तीन वीडियोस डिस्कस कर चुके हैं जिनमें हमने पॉजिटिव, नेगेटिव और यस नो क्वेश्चन को डिस्कस किया है। ये उसी वीडियो सीरीज़ का चौथा चैप्टर है और इस चौथे चैप्टर में हम डब्ल्यू एच फर्स्ट सेंटेंसेस और डब्ल्यू एच सेकेंड सेंटेंसेस को डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने इसके पहले वाले वीडियोस नहीं देखे तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोस को देख लें ताकि आपको ये वीडियो भी ठीक तरह से समझ में आ सके। दोस्तों, ये हमारे चार मेन मोटिव्स हैं जिनको लेके हम ये सीरीज़ चला रहे हैं और इसमें पहला जो मोटिव है कि आपको आप, अ, इंग्लिश ग्रामर के ऊपर बहुत अच्छी कमांड हो जाएगी, और दूसरा जो हमारा मोटिव है वो है कि आप एडवांस रूल्स ग्रामर के सीख जाएंगे, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक हम पहुंचेंगे। और तीसरा जो मोटिव है वो है इम्प्रूव्ड स्पीकिंग, यानी आपकी स्पीकिंग जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी, अच्छे से इंग्लिश बोलना आप सीखेंगे। और जो लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट मोटिव है वो कि अगर आप कोई कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इन रूल्स की मदद से आप उन कंपटीशन एग्जाम में भी अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको इसी तरह मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा जो चौथा फॉर्मूला आज हम पढ़ने वाले हैं, उससे पहले हम ये डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द याद कर लें। अ, ध्यान दीजिएगा, मैं इसको डब्ल्यू एच फर्स्ट कह रहा हूँ क्योंकि इसके बाद एक और फॉर्मूला है जो डब्ल्यू एच सेकंड है। तो डब्ल्यू एच फर्स्ट जो हम देख रहे हैं, डब्ल्यू एच फर्स्ट ये टोटल नौ शब्द होते हैं और ये नौ शब्द हमें याद रखने हैं। तो इसमें पहला शब्द है ये है कौन। तो कौन को इंग्लिश में हम बोलते हैं हु, किसे को इंग्लिश में हम कहते हैं हुम। अगला शब्द है क्या, क्या को हम इंग्लिश में व्हाट बोलते हैं। कब, कब को इंग्लिश में बोला जाता है व्हेन। अगर लिखा हो कहाँ, तो कहाँ को हम इंग्लिश में बोलते हैं वेयर। अगर लिखा हो कैसे, तो कैसे को इंग्लिश में कहा जाता है how, यानी कैसे। अगर लिखा हो क्यों, तो क्यों को हम इंग्लिश में बोलते हैं why. अगर लिखा हो कब से, तो हम इसको इंग्लिश में कहते हैं फॉर how long, यानी कब से। और लास्ट वर्ड है कितने बजे, तो इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं व्हाट टाइम। अब आप ध्यान दीजिएगा, इन शब्दों को हम डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द क्यों बोल रहे हैं, उसके पीछे एक रीज़न है। आप ये नौ शब्द जो देख रहे हैं, इनमें से ज़्यादातर जो शब्द हैं, यानी सात शब्द जो हैं वो डब्ल्यू एच से शुरू हो रहे हैं।
देखिए, ये सारे शब्दों के शुरू में डब्ल्यू एच लिखा हुआ है, सिर्फ दो शब्दों को छोड़ के, यानी how को छोड़ दिया जाए और फॉर how long को छोड़ दिया जाए तो सारे शब्द डब्ल्यू एच से शुरू हो रहे हैं। इसलिए इन नौ शब्दों को हमने बोला है डब्ल्यू एच फर्स्ट वर्ड्स। ठीक है, तो अब कहानी सिर्फ इतनी है कि जो हमारा चौथा फॉर्मूला है डब्ल्यू एच फर्स्ट, इसके पहले हम तीन पढ़ चुके हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और यस नो। ये चौथा फॉर्मूला हम आज डिस्कस कर रहे हैं। तो जो चौथा फॉर्मूला हमारा है उसके पीछे स्टोरी सिर्फ इतनी है कि अगर किसी हिंदी सेंटेंस में, जैसा कि आप आगे देखेंगे, अगर किसी हिंदी सेंटेंस में ये नौ शब्दों में से कोई भी एक शब्द, ये जो नौ शब्द आप देख रहे हैं, इन नौ शब्दों में से कोई भी एक शब्द आपके हिंदी सेंटेंस में हो, हिंदी वाक्य में हो, तो आप इन शब्दों को देख के तुरंत समझ जाएंगे कि वो सेंटेंस कौन सा है, डब्ल्यू एच फर्स्ट। ठीक है, अगर इन नौ में से कोई भी एक शब्द आया तो आप समझ जाएंगे कि वो सेंटेंस डब्ल्यू एच फर्स्ट है। और इसको इंग्लिश में बनाने के लिए वही शब्द, यानी ये डब्ल्यू एच जो फर्स्ट है उसका स्ट्रक्चर है कि जो भी वो नौ शब्दों में से एक शब्द आएगा उसको हम उठा के सबसे शुरू में लिखेंगे इंग्लिश में। ठीक है, आप समझ गए होंगे। जैसे अगर हिंदी सेंटेंस में आया कैसे, तो आप सबसे शुरू में लिखोगे how. अगर हिंदी सेंटेंस में आया कहाँ, तो आप सबसे शुरू में लिखोगे वेयर। अगर हिंदी सेंटेंस में आया क्यों, तो आप सबसे शुरू में लिखोगे वाई। यानी जो भी वो नौ शब्द जो हैं डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द, अगर वो हमारे सेंटेंस में आएंगे तो उन्हें हम सबसे शुरू में लिखेंगे सेंटेंस के। ठीक है, और फिर उसके बाद आपको मॉडल लिखना है, सब्जेक्ट लिखना है, मेन वर्ब लिखना है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखना है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखना है, प्लेस लिखना है, टाइम लिखना है और question mark लगाना है। यानी पीछे का ये फॉर्मूला ऑलमोस्ट सेम है, बस आपको ये जो डब्ल्यू एच फर्स्ट नए शब्द आपके सेंटेंस में आएंगे उनको आपको सबसे शुरू में लिखना होगा। अ, तो आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वर्ड्स अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो इनको अच्छे से आप नोट कर लें और ये स्ट्रक्चर भी आप नोट कर लें ताकि ये सेंटेंस आप ठीक से बना सकें। तो चलिए मैं आपको कुछ सेंटेंस बना के दिखाता हूँ। ये पूरा सेंटेंस अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, हम सुबह किचन में क्या पका सकते हैं, तो इस पूरे सेंटेंस में आपको एक ऐसा शब्द मिलेगा जो हमारे डब्ल्यू एच फर्स्ट की लिस्ट में आता है और वो शब्द है क्या। तो ये हमारा डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द है जो हमें बता रहा है कि ये सेंटेंस डब्ल्यू एच फर्स्ट है। ठीक है, नीचे वाले सेंटेंस में देखिए, हम स्टेज पर इंग्लिश कैसे बोल सकते हैं। इसमें जो कैसे शब्द आया ये डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द है, इसको देख के आप समझ जाएंगे कि ये सेंटेंस डब्ल्यू एच फर्स्ट है। ये सेंटेंस देखिए, वे कितने बजे हमें क्लास में इंग्लिश पढ़ा सकते हैं। इसमें जो कितने बजे शब्द लिखा है ये एक डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द है, इसको आप देख के समझ जाएंगे कि डब्ल्यू एच फर्स्ट से बनेगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है, ये जो क्या, कैसे और कितने बजे आ रहे हैं ना, इन्हें हमें सेंटेंस में सबसे शुरू में लिखना है। और बाकी ये पूरा जो पीछे वाला फॉर्मूला है ये यस नो का ही फॉर्मूला है, यानी modal, subject, main verb, indirect, direct, place, time.
तो चलिए इसको हम बनाते हैं पहले सेंटेंस को, हम सुबह किचन में क्या पका सकते हैं। तो क्या को हम सबसे शुरू में लिखेंगे व्हाट, उसके बाद लिखेंगे मॉडल सकते हैं यानी कि कैन, फिर उसके बाद हमें लिखना है सब्जेक्ट, तो हम लिखेंगे वी, तो ये हो गया व्हाट कैन वी. फिर उसके बाद लिखना है मेन वर्ब, तो ये हो गया cook, what can we cook. फिर उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है जो इस सेंटेंस में नहीं है। फिर उसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, वो भी इस सेंटेंस में नहीं है। तो उसके बाद हम प्लेस लिखते हैं, तो ये है किचन में, तो हमने लिख दिया in kitchen, K I T C H E N होती है इसकी स्पेलिंग, यहाँ पे एक टी और है, तो इन किचन। और फिर सबसे लास्ट में टाइम, इन द मॉर्निंग, ठीक है। चलिए दूसरा सेंटेंस बनाते हैं, हम स्टेज पर इंग्लिश कैसे बोल सकते हैं, तो हमें सबसे शुरू में कैसे लिखना है, कैसे को इंग्लिश में हाउ बोलते हैं, तो ये हाउ लिख दिया। उसके बाद हम लिखेंगे मॉडल सकते हैं, तो इसको हम इन इंग्लिश में बोला कैन। फिर उसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट, तो ये आ गया वी। फिर उसके बाद हम लिखेंगे मेन वर्ब, तो वो है बोलना, बोलने को इंग्लिश में हम स्पीक कहते हैं। फिर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, देखिए नहीं है इस सेंटेंस में, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ये है इंग्लिश डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो हमने स्पीक के बाद इंग्लिश लिख दिया। फिर आता है प्लेस, तो स्टेज पर ये हमारा प्लेस है, तो हमने ऑन स्टेज लिख दिया। और सबसे लास्ट में आता है टाइम, टाइम है नहीं तो सिर्फ क्वेश्चन मार्क लगा के हम इसको छोड़ देंगे। देखिए नेक्स्ट सेंटेंस, वे कितने बजे हमें क्लास में इंग्लिश पढ़ा सकते हैं, तो ये कितने बजे डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं व्हाट टाइम, तो ये हमने सबसे शुरू में लिखा है। फिर हमें लिखना है मॉडल, ये है सकते हैं, तो हमने इंग्लिश में लिख दिया कैन। फिर हमें लिखना है सब्जेक्ट, तो ये है वे, तो वे को इंग्लिश में हम दे कहते हैं, वो हमने यहाँ लिख दिया। फिर आपको लिखनी है मेन वर्ब पढ़ाना, तो पढ़ाने को हमने इंग्लिश में लिख दिया टीच। फिर उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो ये है हमें, तो हमने लिख दिया अस। उसके बाद हमें लिखना है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो ये है इंग्लिश, तो ये हमने अस के बाद इंग्लिश लिख दिया। फिर हमें लिखना है प्लेस, क्लास में प्लेस है, तो हमने लिख दिया इन क्लास। तो ऐसे ये तीनों सेंटेंस बन गए। वे कितने बजे हमें क्लास में इंग्लिश पढ़ा सकते हैं, ये लास्ट जो सेंटेंस है, what time can they teach us English in class. इस वीडियो को आप दोबारा रिपीट पर देख सकते हैं, आपको ये समझ में आ जाएगा। हमने सिर्फ ये स्ट्रक्चर इस्तेमाल किया है क्योंकि इन सेंटेंसेस में डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द, यानी इनमें से कोई ना कोई एक शब्द आ रहा था, ठीक है, तो इसको यूज़ करके हमने इनको बनाया है। चलिए एक सेंटेंस और देख लेते हैं, मैं अगले साल उन्हें कहाँ भेज सकता हूँ। तो इसमें जो कहाँ शब्द आ रहा है ये फिर से डब्ल्यू एच फर्स्ट शब्द है, तो इसको हम कहाँ लिखेंगे, सबसे शुरू में, तो इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं वेयर। फिर उसके बाद हमें मॉडल लिखना होता है स्ट्रक्चर के हिसाब से, तो हमने यहाँ पे कैन लिखा है। फिर उसके बाद हमें सब्जेक्ट लिखना है, तो मैं लिख दिया हमने आई। फिर उसके बाद मेन वर्ब लिखनी होती है भेजना, भेजने को इंग्लिश में हम बोलते हैं सेंड करना। उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखना है, तो उन्हें लिख दिया हमने देम। फिर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, देखिए सेंटेंस में है नहीं। फिर हम प्लेस लिखते हैं, प्लेस भी नहीं है। और फिर हमें लास्ट में लिखना है अगले साल टाइम, तो हमने लिख दिया नेक्स्ट ईयर। तो मैं अगले साल उन्हें कहाँ भेज सकता हूँ, ये बन गया where can I send them next year.
अभी हम आ जाते हैं हमारे लास्ट पांचवें फॉर्मूले पे। हमने चार फॉर्मूले डिस्कस कर लिए हैं, positive, negative, yes no, W H first और ये सबसे आखिरी वाला डब्ल्यू एच सेकेंड। ये हमारा पांचवा फॉर्मूला है। अब डब्ल्यू एच फर्स्ट और डब्ल्यू एच सेकेंड में क्या अंतर है वो आपको समझ में आ जाएगा अभी। डब्ल्यू एच फर्स्ट में नौ शब्द थे और डब्ल्यू एच सेकेंड में ये चार शब्द हैं, विच, हुज, how much और how many. कहानी वही है कि अगर आपके सेंटेंस में कौन सा, कौन सी या कौन से लिखा हो, या फिर किसका, किसकी या किसके इस तरह से कोई शब्द आ रहा हो, या फिर कितना, कितनी या कितने शब्द आ रहा हो, तो इन शब्दों को आप देख के तुरंत समझ जाएंगे कि वो सेंटेंस डब्ल्यू एच सेकेंड है। ठीक है, और इन शब्दों के लिए हमें ये जो English मीनिंग्स हैं ये सेंटेंस के सबसे स्टार्टिंग में लिखना है, जैसा हम डब्ल्यू एच फर्स्ट में कर रहे थे। तो कौन सा, कौन सी, कौन से के लिए आप लिखोगे विच, किसका, किसकी, किसके के लिए लिखोगे आप हुज, और कितना, कितनी, कितने के लिए हमारे पास दो शब्द हैं, how much या how many. अब इनमें अंतर क्या है, तो how much जो है वो हम अनकाउंटेबल चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। अब अनकाउंटेबल क्या होता है, जैसे वाटर हो गया, ऑयल हो गया, ग्रेन्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गई, या कोई भी लिक्विड जिसे हम सिर्फ नाप तोल सकते हैं, उसके लिए हम how much लिखेंगे। और जो चीज़ें काउंटेबल होती हैं, जिन्हें हम गिन सकते हैं, उनके लिए हम how many लगाएंगे। काउंटेबल चीज़ें क्या होती हैं, जैसे कुर्सियां हैं, किताबें हैं, टेबल्स हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, बुक्स हैं, ये सारी काउंटेबल चीज़ें हैं, इन्हें हम गिनते हैं, तो इसके लिए हम how many लगाएंगे। ठीक है, हिंदी में एक ही शब्द है, English में हम दो शब्द यूज़ करते हैं, how much का अनकाउंटेबल के लिए और how many countable के लिए। अब इनको आप स्ट्रक्चर में देख लीजिए यूज़ कैसे करना है। तो ये डब्ल्यू एच सेकेंड का हमारे पास स्ट्रक्चर है। डब्ल्यू एच सेकेंड शब्द को हमने सबसे शुरू में लिखना है, यानी कौन सा, कौन सी, कौन से आए तो शुरू में विच, किसका, किसकी, किसके आए तो शुरू में हुज, और कितना, कितनी, कितने आए तो how much या how many. ठीक है, अब इसके बाद एक नई चीज़ आप देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है नाउन। अब ये नाउन क्या होता है, तो नाउन मैं आपको पिछली साइड में जाके बता दूं कि जहाँ पे भी आपको ये शब्द मिलेंगे, डब्ल्यू एच सेकेंड शब्द आपको जहाँ भी मिलेंगे, तो इन शब्दों के तुरंत बाद जो भी शब्द होगा वो नाउन होगा। ठीक है, यानी कौन सा पेन तो पेन नाउन, कौन सी फिल्म तो फिल्म नाउन, आ, कौन से फ्रूट्स तो फ्रूट्स नाउन, ठीक है, आ, किसका घर तो घर नाउन, किसकी कार तो कार नाउन, किसके पैसे तो पैसे नाउन, ठीक है, आ, कितना पानी तो पानी नाउन, ठीक है, आ, कितनी न्यूज़ तो न्यूज़ नाउन। यानी इन शब्दों के तुरंत बाद सेंटेंस में जो भी शब्द आएगा वो क्या होगा, नाउन होगा, और उसको English में भी आप यहीं पे लिखोगे। ठीक है, बाकी यहाँ से सेंटेंस पूरा सेम है, modal, subject, main verb, indirect object, direct object, place और लास्ट में टाइम के बाद question mark. ठीक है, यानी W S second noun, W S second और नाउन आपको शुरू में लगाना है, पीछे पूरा यस नो सेंटेंस हमें रिपीट करना है। ठीक है, अब इसके कुछ सेंटेंस बना लेते हैं। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा।
तो जैसे आप सेंटेंस पढ़ेंगे, मैं कौन सी कहानी तुम्हें आज सुना सकता हूँ, तो इसमें जो कौन सी लिखा हुआ है ये डब्ल्यू एच सेकेंड है। अभी हमने देखा था डब्ल्यू एच सेकेंड की लिस्ट में ये कौन सी जो है वो डब्ल्यू एच सेकेंड है। और मैंने आपको बताया कि डब्ल्यू एच सेकेंड शब्द के तुरंत बाद जो भी शब्द आपको मिलेगा सेंटेंस में वो क्या होगा, वो नाउन होगा, ठीक है। और इन दोनों शब्दों को हम सेंटेंस के सबसे शुरू में लिखेंगे। तो कौन सी को लिख दिया हमने विच, और कहानी को हमने लिख दिया स्टोरी। तो ये कौन सी कहानी यानी विच स्टोरी। फिर स्ट्रक्चर कहता है कि मॉडल लगाओ, तो हमने सकता हूँ को इंग्लिश में कैन लिख दिया। फिर स्ट्रक्चर कहता है कि सब्जेक्ट लगाओ, तो हमने आई लिख दिया। उसके बाद वो कहता है कि मेन वर्ब लगाओ, तो हमने सुनाने को टेल लिख दिया। फिर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगाओ, तो तुम्हें को हमने यू लिख दिया। उसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगाओ, वो इसमें है नहीं। और फिर लगाओ प्लेस, तो प्लेस भी नहीं है। और टाइम लिखो, तो हमने आज को लिख दिया टुडे। तो मैं कौन सी कहानी तुम्हें आज सुना सकता हूँ, तो which story can I tell you today, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं, मैं कौन सी फिल्म टीवी पर आज देख सकता हूँ। तो इसमें कौन सी जो है ये फिर से आप देखिए डब्ल्यू एच सेकेंड है, कौन सी, और फिल्म इसके तुरंत बाद लिखा हुआ है तो ये नाउन है। तो हमने कौन सी फिल्म को शुरू में विच फिल्म लिख दिया, उसके बाद मॉडल लिख दिया कैन, फिर सब्जेक्ट लिख दिया आई यानी मैं, फिर मेन वर्ब लिख दी वॉच देखना, और फिर टीवी पर तो ऑन टीवी, और लास्ट में आज यानी टुडे। तो मैं कौन सी फिल्म आज टीवी पर देख सकता हूँ, तो which film can I watch on TV today. एक और सेंटेंस देखिए, हम कौन सी ड्रेस कल फंक्शन में पहन सकते हैं, तो इसमें जो कौन सी शब्द है फिर देखिए ये डब्ल्यू एच सेकेंड शब्द है कौन सी, फिर उसके बाद तुरंत बाद जो शब्द आता है वो नाउन होता है, आपको पता ही होगा। तो डब्ल्यू एच सेकेंड शब्द के तुरंत बाद जो शब्द आएगा वो नाउन होगा। कौन सी ड्रेस हम इंग्लिश में लिख देंगे विच ड्रेस, ठीक है। अगर यहाँ किसका लिखा होता तो हम हुज लिख देते, कितना लिखा होता तो how many dresses लिख देते, ओके। फिर उसके बाद हमने मॉडल लिखा कैन, ये सकता हूँ के लिए। फिर हमने सब्जेक्ट लिखा, ये हम के लिए। फिर हमने मेन वर्ब लिखी पहनना यानी वेयर होता है। उसके बाद प्लेस लिख दिया हमने फंक्शन में इन फंक्शन, और ये कल लिख दिया टुमारो, यहाँ पे भी टुमारो आएगा, ये मिस्टेक कल भी थी। आने वाले कम आ, कल को हम टुमारो कहते हैं, T O M O double R O W, ठीक है, यहाँ पे टुमारो आएगा। तो हम कौन सी ड्रेस कल फंक्शन में पहन सकते हैं, तो ये हो गया which dress can we wear in function tomorrow, ठीक है। इसके दो सेंटेंसेस आप और आप प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपकी कमांड और अच्छे से इस पे हो जाए। तो हम कितने आंसर कॉपी में सुबह लिख सकते हैं, तो कितने डब्ल्यू एच सेकेंड है, आंसर नाउन है, तो कितने आ, को हम how much भी कहते हैं और how many भी कहते हैं। लेकिन आप इन आंसर्स को देखिए ये काउंटेबल होते हैं, तो हम इसके लिए how many लगाएंगे। तो हमने लिख दिया how many answers, ये एस है, how many answers. फिर modal can, we subject, write main verb, in copy place और इन द मॉर्निंग टाइम। हम कितने आंसर्स कॉपी में सुबह लिख सकते हैं, तो how many answers can we write in copy in the morning, ठीक है।
और लास्ट सेंटेंस देखिए, मैं किसका पासवर्ड, तो किसका डब्ल्यू एच सेकेंड है और पासवर्ड नाउन है, किसके को हम हुज कहते हैं और पासवर्ड हमने लिख दिया यहाँ पे। फिर हम मॉडल लगाएंगे सकता हूँ यानी कैन, उसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे मैं यानी आई, फिर हम मेन वर्ब लिखेंगे बदलना, तो उसको हम कहते हैं चेंज करना, और सारी चीज़ें हैं नहीं तो लास्ट में टाइम लिख दीजिए टुडे। तो मैं किसका पासवर्ड आज बदल सकता हूँ, तो whose password can I change today. तो दोस्तों ये था हमारा पांचवा स्ट्रक्चर। अब हमने जैसे पांच स्ट्रक्चर्स पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखे तो आप पूरा रिपीट पे करके इस वीडियो को देख सकते हैं, ताकि आपको ये पांचों के पांचों स्ट्रक्चर समझ में आ जाएंगे। अब इसका जो अगला वीडियो होगा यानी चैप्टर फाइव आई थिंक, उस चैप्टर फिफ्थ में हम ये पांचों फॉर्मूले एक बार फिर से रिवाइज करेंगे और फिर इन पांचों फॉर्मूलेस को हम अलग-अलग Modals के साथ यूज़ करना सीखेंगे। जैसे अभी तक हमने जितने भी सेंटेंस बनाए हैं सारे सेंटेंसेस के लास्ट में सकता है, सकती है, सकते हैं, इस तरह के शब्द आ रहे थे, तो हमने इन सेंटेंसेस को कैन लगा के इस्तेमाल किया है। लेकिन और भी कई मॉडल्स, Modals होते हैं, तो उन सारे Modals में इन पांचों तरह के स्ट्रक्चर्स को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं ये हम सीखेंगे इसके अगले वाले वीडियो में। तो आप, अ, कनेक्टेड रहिए और आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अ, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं। अगर आप इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट चाहते हैं या कुछ बताना, कहना या पूछना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं, या फिर इन यूज़र नेम्स के साथ आप मुझे फेसबुक पे सर्च करके भी मैसेज भेज सकते हैं। अ, अ, तो मुझे पता चल जाएगा कि आप वीडियोस को एंजॉय कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस टाइम टू टाइम मिलते रहें। अ, तो अभी अपन मिलेंगे इसी वीडियो सीरीज़ के अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।